तीस साल बाद पवार के घर जाएगी CM की कुर्सी। Sharad Pawar ऐसी बिछा रहे सियासी बिसात। Sharad Pawar के चक्रव्यूह में फंसेगी महाराष्ट्र bjp. Ajit Pawar का कितना होगा साथ? पिचासी सीट पर Sharad Pawar की एनसीपी लड़ रही चुनाव, तिरपन सीट पर Ajit Pawar की पार्टी ठोक रही ताल। क्या विधानसभा चुनाव के बाद दोनों आ जाएंगे साथ? तिरासी साल के Sharad Pawar महाराष्ट्र से लेकर देश तक की सियासत में अपने फैसले से चौंकाने के लिए मशहूर हैं। सीनियर पवार ने एक बार फिर से महाविकास अघाड़ी के सीट शेयरिंग में सबको चौंका दिया। तीनों ही पार्टियों में सबसे कम जनाधार होने के बावजूद Sharad Pawar की पार्टी को बराबर बराबर की सीटें मिली। समझौते के तहत Sharad Pawar को मिली पिचासी सीटों के बाद सवाल उठ रहा है कि आखिर ऐसा करने में पवार कामयाब कैसे हुए और पवार इसके जरिए क्या साधना चाहते हैं। महाविकास अघाड़ी गठबंधन से पिचासी सीटें झटकने के बाद Sharad Pawar को लेकर एक चर्चा खूब तेजी से चल रही है। कहा जा रहा है कि Sharad Pawar की नजर मुख्यमंत्री कुर्सी पर तो नहीं। इस चर्चा की दो बड़ी वजह हैं। पहली वजह, क्या Sharad Pawar की नजर मुख्यमंत्री कुर्सी पर है? महाराष्ट्र के लोकसभा चुनाव में Sharad Pawar की पार्टी की जीत का स्ट्राइक रेट सबसे ज्यादा था। नौ सीटों पर उम्मीदवार उतारने वाली एनसीपी शरद को आठ सीटों पर जीत मिली। इस स्ट्राइक रेट से देखा जाए तो Sharad Pawar की पार्टी साठ से सत्तर सीटों पर जीत सकती है। अगर ऐसा होता है तो CM पद की कुर्सी पर पवार की दावेदारी सबसे मजबूत हो सकती है। दूसरी वजह, क्या Sharad Pawar की नजर मुख्यमंत्री कुर्सी पर है? Sharad Pawar ने हाल ही में एक रैली में जयंत पाटिल के जरिए CM कुर्सी की चर्चा की थी। पवार इस बार चुनाव से पहले मुख्यमंत्री का नाम भी घोषित नहीं कर रहे। इसके पीछे दो हज़ार चार के चुनाव का एक वाक्य बताया जा रहा। दो हज़ार चार में पवार ने चुनाव से पहले कांग्रेसी मुख्यमंत्री बनने की घोषणा की थी। दो हज़ार चार में एनसीपी को कांग्रेस से दो ज्यादा सीटें मिली। इसके बावजूद पवार ने CM की कुर्सी कांग्रेस को दे दी। Sharad Pawar परिवार के पास 30 साल से CM की कुर्सी नहीं है। आखिरी बार उन्नीस सौ तिरानवे से उन्नीस सौ पंचानवे तक Sharad Pawar महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री रहे थे। सियासी गलियारों में इसकी भी चर्चा है। बारामती से सांसद सुप्रिया सुले Sharad Pawar की बेटी हैं। Ajit Pawar ने जब बगावत की थी तब उन्होंने कहा था कि मैं बेटा नहीं हूं, इसीलिए मुझे मुख्यमंत्री नहीं बनने दिया गया। Sharad Pawar जिस तरह सियासी बिसात अभी बिछा रहे हैं, कहा तो ये भी जा रहा है चाचा भतीजे के बीच अंदर अंदर डील हो चुकी है। जिस तरह से पिछली बार Ajit Pawar की घर वापसी हुई थी, इस चुनाव के बाद फिर से वापसी हो सकती है। दावा तो ये भी किया जा रहा है भविष्य में अगर पवार के हाथ में सत्ता की चाबी आती है, महाराष्ट्र में त्रिशंकु वाली स्थिति आती है, तो Sharad Pawar अपने भतीजे Ajit Pawar का साथ ले सकते हैं। सियासी गलियारों में एक चर्चा यह भी है कि Sharad Pawar खुद के पास भी CM की कुर्सी रख सकते हैं। इसकी वजह अपनों से खाया धोखा है। पवार को हाल ही में उनके भतीजे और विश्वास पात्रों से धोखा खाना पड़ा। दरअसल इस बार महाराष्ट्र में रिजल्ट और महाराष्ट्र विधानसभा के कार्यकाल खत्म होने के बीच में सिर्फ तीन दिन का ही गैप है। ऐसे में इस दौरान पार्टियां ज्यादा नेगोशिएट नहीं कर पाएंगी। सीट बंटवारे पर जिस तरह शिवसेना उद्धव और कांग्रेस में तकरार हुई, उसने Sharad Pawar को और ज्यादा मजबूत कर दिया।
उन्नीस सौ निन्यानवे में कांग्रेस के विरोध में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी का गठन करने वाले शरद पवार ने 2004 में कांग्रेस के साथ गठबंधन कर लिया। कांग्रेस की सरकार में शरद पवार को कैबिनेट मंत्री बनाया गया। 2004 के पहले इतिहास को छोड़ भी दिया जाए तो पिछले 20 साल में कई ऐसे मौके आए जब सियासी रूप से पवार ने सबको चौंका दिया। 2006 में पहली बार पवार ने अपनी बेटी सुप्रिया को सियासत में उतार दिया। उस वक्त उनके भतीजे अजीत को इसकी खबर तक नहीं थी। अजीत बागी हुए तो सुप्रिया को राष्ट्रीय राजनीति में ले आए। 2009 में जब सुप्रिया के मंत्री बनने की चर्चा थी तो नॉर्थ ईस्ट की अखाता संगमा को अपने कोटे से कैबिनेट में मंत्री बनवा दिया। 2010 में सीनियर नेताओं को दरकिनार कर Ajit Pawar को महाराष्ट्र में डिप्टी CM की कुर्सी सौंप दी। 2014 के चुनाव में कांग्रेस और एनसीपी गठबंधन हार गई। bjp बड़ी पार्टी बनी, लेकिन पूर्ण बहुमत से चूक गई। सहयोगी शिवसेना ने मोलभाव शुरू कर दिया। शिवसेना के मोलभाव के दांव को खत्म करने के लिए शरद पवार ने बिना शर्त बाहर से समर्थन दे दिया। आखिर में शिवसेना एनडीए में चली आई। 2019 में जब किसी दल को बहुमत नहीं मिला तो bjp को एनसीपी से फिर उम्मीद जगी। शरद पवार के bjp के बड़े नेताओं से मिलने की खबर भी आई, लेकिन पवार ने उद्धव को आगे कर दिया। उद्धव के साथ मिलकर पवार सरकार में शामिल हो गए। 2023 में जब भतीजे ने दबाव बनाया तो पवार ने इस्तीफा देने की घोषणा कर दी। पवार के दांव से अजीत चित्त हो गए थे। चुनाव बाद Ajit Pawar और uddhav thackeray के सियासी फैसलों पर भी नजर रहेगी। तीन साल बाद जहां उद्धव की पार्टी टूट गई, वहीं दो साल पहले Ajit Pawar बागी हो गए। उद्धव महाविकास अघाड़ी से पहले bjp के साथ गठबंधन में थे। इसी तरह अजीत अपने चाचा के साथ कांग्रेस गठबंधन में थे। कहा जा रहा है कि दोनों ही राजनीतिक परिंदे अभी भले आसमान में उड़ रहे हों, लेकिन दोनों के घर वापसी की संभावनाएं हैं।